हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.6 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। Integrate the function x log x. हमें यहाँ पे दो फंक्शंस दे रखे हैं, उन दोनों का इंटीग्रेशन बाय पार्ट से हमें इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, पहले हमें क्या काम करना होता है, आईलेट का फॉर्मूला अपना लिखना होता है। अब बच्चों ध्यान से देखो, x क्या है हमारा, एल्जेब्रिक फंक्शन है, log x क्या है, एल्गोरिथम फंक्शन है या फिर लॉगरिथम फंक्शन है। अब आईलेट के फंक्शन पे या फॉर्मूले पे नजर डालें तो हमारा लॉगरिथम पहले आता है, एल्जेब्रिक बाद में आता है, तो हमारा ये उस अकॉर्डिंग नहीं दे रखा। कुछ क्वेश्चंस होते हैं डायरेक्टली अगर करने लग जाओ आंसर आ जाते हैं, बट हमें हमेशा आईलेट के अकॉर्डिंग ही चलना है। तो यहाँ पे क्या बन गया मेरा इंटीग्रेशन, log x आगे आएगा, फिर आएगा हमारा x और इसका होगा इंटीग्रेशन। ये हमारा u function हो गया, ये हमारा v function हो गया। ठीक है, बात समझ में आई। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, फॉर्मूला लगा देना है। Integration u into v d x का क्या होगा, u as it is integration of v, फिर माइनस में u का derivative integration of v d x और इस पूरे का फिर से इंटीग्रेशन। ये फॉर्मूला होता है। अब जहां पे भी आपको इस फॉर्मूले में u नजर आ रहा है log x put करेंगे, v नजर आ रहा है यहाँ पे x put करेंगे। चलो भाई, u की जगह क्या पुट कर दिया, log x, integration v की जगह हमें क्या पुट करना है, x, तो x का इंटीग्रेशन, फिर माइनस में इंटीग्रेशन u dash मतलब d by d x of log x, log x का करेंगे डिफ्रेंसिएशन, फिर इंटीग्रेशन का साइन, v क्या है हमारा x dx, और जो भी इससे रिजल्ट आएगा इसको सिंप्लीफाई करके उसका बाद में फिर इंटीग्रेशन करेंगे। ठीक है, फॉर्मूला लिख के उसके अकॉर्डिंग चलोगे ना गलती नहीं होगी। अदरवाइज अगर ये सोचोगे माइंड में फॉर्मूला है हमारा और करते चले जाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगी कहीं ना कहीं। तो बिल्कुल स्टेप वाइज चलेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे देखो हमारे पास क्या है, log x, फिर x है, x का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, इंटू में x स्क्वायर बाय टू हो जाएगा, फिर माइनस में log x का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, पहले इंटीग्रेशन का साइन, log x का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स, फिर इंटू x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बच्चों, एक्स स्क्वायर बाई टू, और यहां से जो रिजल्ट आएगा उसका फिर से इंटीग्रेशन। चलो भाई, एक ये कट गया हमारा, क्या आ गया यहाँ पे, log x into x square by two minus में वन बाई टू बाहर आ जाएगा, और यहां पे क्या बच गया मेरे पास, integration x dx। Clear, आगे चलो, यहां पे क्या आ गया, log x into x square by two और माइनस का one by two multiply x का इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाय टू और प्लस में c। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख दो, क्या आया, log x into x square by two minus में वन की एक्स स्क्वायर से multiply x square by two two जा फोर और प्लस में c। ये हो गया आंसर।
समझ में आ गया? स्टेप वाइज चलोगे बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा, कोई गड़बड़ नहीं होगी, बिल्कुल एग्जैक्टली जो आपका क्वेश्चन बनता है वो आप सिंप्लीफाई इजिली कर लोगे। अगर मान लो आप माइंड के अंदर सारी चीज कैलकुलेशन सारे फॉर्मूले माइंड के अंदर घुमाना चाहोगे तो भाई गड़बड़ कर जाओगे कहीं ना कहीं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना, 8th 9th 10th 11th के बच्चों को Nexa Classes के बारे में जरूर बताना। Thank you students for watching Nexa Classes video.